जैसा कि आप हमारी पिछली fan theory video Bahubali 3 से जानते ही हो कि बिज्जल देवा ने अपने पुत्र भलाल देवा के दूसरे बेटे सहद्रा को Bahubali से बचाने के लिए खुद रणभूमि में अपनी जान दे दी थी। राजमाता देवसेना और महेंद्र Bahubali भी पुरानी शत्रुता को भुलाकर भलाल देव के दूसरे पुत्र सहद्रा को महिष्मती के राजघराने के सदस्य के रूप में स्वीकार कर चुके हैं और सहद्रा को अपने साथ महिष्मती ले आए हैं। सहद्रा भी अपने बड़े भाई महेंद्र Bahubali के विवाह में शामिल होकर महिष्मती के राजघराने का हिस्सा बन जाता है। अवंतिका और महेंद्र Bahubali का विवाह बहुत धूमधाम से किया जाता है, लेकिन महिष्मती की प्रजा नहीं चाहती कि भलाल देव का पुत्र सहद्रा महिष्मती के राजमहल में रहे, इसलिए महिष्मती की प्रजा राजमाता देवसेना के फैसले का विरोध करती है और राजमाता देवसेना भरी सभा में महिष्मती के पुरोहितों और प्रजा के सामने अपने फैसले पर फिर से विचार करती है। महिष्मती की प्रजा कहती है कि भलाल देव ने कई सालों तक Bahubali के वंशजों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी और राजमाता देवसेना को भी बंदी बनाकर रखा था। इसके अलावा भलाल देव ने महिष्मती की प्रजा पर भी कई सालों तक अत्याचार किए थे, इसलिए भलाल देवा के वंशज पर हमको भरोसा नहीं करना चाहिए। अब महिष्मती के पुरोहित भी राजमाता देवसेना से कहते हैं कि सहद्रा का महिष्मती के राजमहल में रहना उचित नहीं है। अब राजमाता देवसेना धर्म संकट में फंस जाती है। अब राजमाता देवसेना ये फैसला लेती है कि सहद्रा महिष्मती के राजमहल में नहीं बल्कि महिष्मती की प्रजा के साथ साधारण सी कुटिया में ही रहेगा। मतलब सहद्रा राजघराने का सदस्य बनकर नहीं बल्कि महिष्मती की प्रजा बनकर महिष्मती में ही रहेगा। अब देवसेना के फैसले के अनुसार सहद्रा राजमहल से चला जाता है और महिष्मती की प्रजा के बीच में रहने लग जाता है। अब धीरे धीरे सहद्रा महिष्मती की प्रजा का भरोसा जीतने लग जाता है। सहद्रा को अब महिष्मती की प्रजा के लोग पसंद करने लग जाते हैं। फिर एक रात जब महिष्मती साम्राज्य में दीपावली का उत्सव मनाया जा रहा होता है, तब अचानक महिष्मती की प्रजा पर दुश्मन हमला कर देते हैं। असल में ये हमला करने वाले कोई और नहीं, सहद्रा के ही साथी होते हैं। सहद्रा ने पहले देवसेना और महेंद्र Bahubali का भरोसा जीत लिया, फिर सहद्रा ने महिष्मती की प्रजा का भी भरोसा जीत लिया। सहद्रा ने ही महिष्मती की प्रजा और महिष्मती के पुरोहितों के बीच ये अफवाह फैलाई थी कि सहिद्रा को राजमहल में रहने की अनुमति देना उचित नहीं है। सहिद्रा जानता था कि राजमाता देवसेना सहिद्रा को दिए वचन के कारण उसको महिष्मती साम्राज्य से नहीं निकालेगी और उसको महिष्मती में ही महिष्मती की प्रजा के बीच रहने देगी। अब सहिद्रा ने अपनी सेना को गुप्त तरीके से महिष्मती में बुला लिया और महिष्मती की प्रजा पर हमला कर दिया। उस हमले के बारे में कटप्पा को पता चल जाता है, लेकिन कटप्पा दीपावली के उत्सव के कारण इस हमले से महेंद्र Bahubali और महिष्मती की सेना को सचेत नहीं कर पाता और खुद अकेला ही दुश्मन सेना का मुकाबला करने लग जाता है। कटप्पा अभी दुश्मन सेना का मुकाबला कर ही रहा होता है, तभी पीछे से सहद्रा कटप्पा की पीठ में तलवार से वार करके उसको मार देता है। अब महेंद्र Bahubali और देवसेना को भी दुश्मनों के हमले और सहद्रा के विश्वासघात का पता चल जाता है। महेंद्र Bahubali अपनी सेना लेकर महिष्मती की प्रजा को बचाने और सहद्रा को मारने निकल तो पड़ता है, लेकिन महेंद्र Bahubali सहद्रा को मार नहीं पाता, क्योंकि सहद्रा ने महिष्मती की प्रजा को बंदी बना लिया होता है, जिसके बीच में औरतें और बच्चे भी शामिल होते हैं। सहद्रा Bahubali से कहता है कि वो अगर अपनी प्रजा को जीवित देखना चाहता है तो उसको महिष्मती साम्राज्य को अभी छोड़कर जाना होगा। अब मजबूरन महेंद्र Bahubali, देवसेना और अवंतिका को महिष्मती की प्रजा के लिए महिष्मती को छोड़कर जाना पड़ता है। तो दोस्तों, अब कहानी में आगे क्या होगा? महेंद्र Bahubali महिष्मती छोड़कर कहाँ जाएगा और क्या Bahubali सहद्रा को मारकर महिष्मती साम्राज्य को वापस पा सकेगा? ये हम आपको अपनी अगली fan made theory Bahubali five की वीडियो में बताएंगे। तो हमारी आज की वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका थैंक्स.